Hello friends, fallen leaf के पार्ट फोर में आपका स्वागत है। चैट नीरा से कहता है कि क्या हमें सिर्फ संयोग से ही मिलने की जरूरत है, क्या हम दोस्त नहीं हो सकते हैं जो अपने मर्जी से भी मिल सके। नीरा कहती है ऐसा नहीं हो सकता है, हम सिर्फ दोस्त नहीं बन सकते हैं, क्या आपको ये फील नहीं होता है। वो वहाँ से चली जाती है। डॉक्टर बेन उससे पूछते हैं कि तुम्हें इतनी आने में देर हो गई, कोई बात है क्या। नीरा कहती है सब ठीक है। डॉक्टर बेन कहते हैं इसका तो यही मतलब हुआ कि तुम उस बात को बताना नहीं चाहती हो। नीरा कहती है कि आप हर समय एक डॉक्टर की तरह ही बिहेव करते हैं। नीरा डॉक्टर बेन से बताती है कि उसे मॉडलिंग का ऑफर आया है, वो फेमस होना चाहती है। ये सुनकर डॉक्टर बेन उसे सजेस्ट करते हैं कि उसके लिए उसकी मॉम ने जो सिंपल और कंफर्टेबल लाइफ प्लान की थी उसे उसके हिसाब से ही रहना चाहिए, ना कि फेमस होना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें इतनी आसान नहीं होती है कि आप पब्लिक फिगर बने और पब्लिक का सामना करें। ये सुनकर नीरा हर्ट हो जाती है और कहती है कि आपको भी बाकियों की तरह लगता है कि मुझे अपना चेहरा और अपने आप को किसी के सामने नहीं दिखाना है, मुझे इस दुनिया में होना ही नहीं चाहिए था, मैं आपकी नजर में भी सिर्फ एक शर्मिंदगी हूँ, मुझे बस एक कमरे में बंद रहना चाहिए। नीरा अपने रूम में जाकर रोती है और एक बार फिर से उसे पास्ट के ट्रॉमा याद आने लगते हैं। इधर डॉक्टर कहते हैं कि नीरा की हालत अभी भी ठीक नहीं है, लेकिन मैं उसे हमेशा सही रास्ते को दिखाने की कोशिश करूंगा। दूसरे दिन रोंग को पता चलता है कि चैट अपने सारे कपड़े और सामान घर से लेकर चला गया है। ये जानकर एक बार फिर से रोंग को गुस्से का दौरा आने लगता है। वो एक बार फिर से अपने जासूस को हायर करती है कि वो नीरा के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन लाकर उसे दे। इधर चैट पुराने गानों का प्लेयर खरीद कर डॉक्टर बेन के घर पहुंचता है नीरा को उसे देने के लिए। नीरा वहां आती है और खुश होती है। आगे डॉक्टर बेन नीरा से पूछते हैं कि वो तुम्हारे लिए ऐसे गिफ्ट ले आया, क्या तुम इस बात का मतलब समझती हो? नीरा कहती है आपके कहने का मतलब है कि वो मुझे लाइक करता है। डॉक्टर बेन कहते हैं क्यों, इसमें कोई शक है क्या? वो नीरा को समझाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि वो एक शादीशुदा आदमी है, तुम्हें खुद से ये पूछना चाहिए कि क्या तुम ऐसा चाहती हो, हमें मोरालिटी को ध्यान में रखना चाहिए। आगे नीरा एक बार फिर से चैट के बारे में सोचती है और वो फ्लैशबैक में याद करती है कि जब वो पहले वार्ड थी तो चैट के साथ कितना खुश रहती थी। नीरा अपना मॉडलिंग करियर स्टार्ट करती है। उधर चॉम अपनी बहन रोंग को समझाता है कि उसे इंक का इवेंट अटेंड करना चाहिए और अपने हस्बैंड से वहां पर मिलना चाहिए। वो कहता है तुम कैसी औरत हो, तुम्हें जरा सा प्यार से बात करने नहीं आता है, चैट से प्यार से बात करो। रोंग चैट से मिलती है और उसे इवेंट पे आने के लिए मना लेती है। बाद में वो सोचती है कि उसका हस्बैंड जरा सा आंसू बहाने और मीठी बात करने पे फिसल जाता है। इधर नीरा डॉक्टर से एक बार फिर से अपनी बिहेव के लिए माफी मांगती है और कहती है कि मैंने अपने करियर के लिए ऑलरेडी ये डिसाइड कर लिया है, मैं सबका सामना करने के लिए तैयार हूँ। इवेंट पर चैट को देखकर रोंग खुश होती है और कहती है तुम्हारे आने से मुझे अपने काम के लिए हिम्मत मिल गई। चैट उसे गुड लक कहता है तो रोंग उसे thanks कहने के लिए किस करती है और ये सब कुछ नीरा देख रही थी। ये सब देखकर वो हर्ट होती है। चैट की नजर नीरा पे पड़ती है, वो उसे एक्सक्यूज देने के लिए जाता है। नीरा कहती है मुझे तुम्हारी बात नहीं सुननी है, लेकिन चैट उसे रोकता है। वो कहता है कि मेरे और मेरी वाइफ के बीच में अब कुछ भी नहीं बचा है, हम अलग रह रहे हैं। नीरा कहती है कि ऐसे बातें करके तुम मेरे डैड की तरह मत बनो।
चैट कहता है, यहाँ मैं तुमसे मिलने ही आया था। नीरा कहती है, इन सब का क्या फ़ायदा है? वो जाने लगती है। तो चैट उसे रोकता है और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए जो फील करता हूँ, वो किसी के लिए नहीं करता हूँ, वो उसे किस करता है। तभी वहाँ पर स्टाइलिस्ट यॉट आ जाती है। यॉट आगे नीरा से कहती है कि तुम्हें चैट से दूर रहना चाहिए। वो रोंग का हस्बैंड है और रोंग बहुत ही जेलस टाइप की वुमेन है। नीरा कहती है कि हमारे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है। नीरा रोंग का मेकअप करती है और वो तैयार होती है, सभी उसकी तारीफ़ करते हैं। इंग इंतज़ार करती है कि अभी तक उसकी मेन मॉडल मनाओ नहीं आई है। यॉट इंग को सजेस्ट करती है कि हम मनाओ की जगह किसी दूसरी मॉडल को ला सकते हैं। तो मनाओ लेट में आती है और उसकी जगह नीरा ही तैयार होकर स्टेज पे जाती है। उसे देखकर सब उसकी तारीफ़ करते हैं। रोंग भी शॉक्ड होती है। नीरा अपनी परफॉर्मेंस के दौरान एक रोज चैट को देती है और चैट उसे एक्सेप्ट कर लेता है। ये देखकर रोंग और भी ज़्यादा गुस्सा होती है। परफॉर्मेंस के बाद वो सबके ऊपर नाराज़ होती है एक मेकअप आर्टिस्ट को मेन मॉडल की जगह क्यों भेजा गया। वो नीरा के ऊपर भी गुस्सा होती है कि तुमने मेरे हस्बैंड को रोज क्यों दिया। नीरा कहती है उसने भी तो एक्सेप्ट कर लिया। ये सुनकर रोंग को एक बार फिर से गुस्से का दौरा आता है और वो नीरा के मुँह पर पानी फेंक देती है। फिर आगे वो चैट के हाथ से वो गुलाब लेकर उसे कुचल देती है और चैट के ऊपर गुस्सा होती है कि तुमने सबके सामने ऐसा क्यों किया। वो वहाँ पर पागलों की तरह चिल्लाती है, लेकिन चैट तो उसे कुछ भाव ही नहीं देता है। तभी वहाँ पर उसका भाई चौम आ जाता है, जो सारी सिचुएशन को संभालता है, अपनी बहन को भेजता है। चैट नीरा के बारे में सोचता है और उधर नीरा सोचती है कि उसे क्या करना चाहिए। उसे डॉक्टर बेन की बात याद आती है कि उसका दिल खुद बताएगा कि क्या सही है और क्या गलत। आगे मीडिया में ये न्यूज़ छा जाती है कि एक नई मॉडल नीरा ने रोंग के हस्बैंड के साथ फ्लर्ट किया, जिस वजह से हस्बैंड वाइफ में बहुत ज़बरदस्त झगड़ा हुआ है। डॉक्टर नीरा के पास आते हैं और कहते हैं, तुम्हें स्टेज पे अपने टैलेंट को शो करना चाहिए ताकि मीडिया वालों को पता चले कि तुम्हारा असली टैलेंट क्या है, बजाय इसके कि वो तुम्हारे बारे में ऐसी गॉसिप करे। नीरा भी यॉट से इस बारे में डिस्कस करती है। इधर चौम जब अपनी बहन को समझाने की कोशिश करता है कि उसे अपने बिहेव पे थोड़ा कंट्रोल रखना चाहिए तो उसकी बहन कहती है, तुमने भी तो अपना घर तोड़ा है, अपनी वाइफ और अपने बच्चे को दूर भेज दिया मरने के लिए। इधर चैट नीरा को कॉल करता है और पूछता है, तुम ठीक तो हो? नीरा कहती है हाँ और आपको दोबारा मुझे कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आगे नीरा अपने विदेश वाले अंकल पॉन से बात करती है और रोती है कि वो अपनी माँ को मिस कर रही है। वो अपने अंदर की फीलिंग और दिल का दर्द किसी के साथ भी शेयर नहीं कर सकती है। आगे यॉट नीरा से बताती है कि चौम का उसे कॉल आया था, जो नीरा को पार्टी में बुलाया है और वो नीरा को अपने आने वाले प्रोजेक्ट में मॉडलिंग का काम देना चाहता है। यॉट नीरा से कहती है कि चौम अच्छा इंसान नहीं है। नीरा कहती है, पार्टी में तुम मेरे साथ रहोगी तो वो कुछ नहीं कर पाएगा। पार्टी में नीरा बिल्कुल एक लड़के की तरह तैयार होकर गई थी। चौम उसे देखकर शॉक्ड होता है तो नीरा कहती है, मुझे लगा आपको लड़के ज़्यादा पसंद है। नीरा वहाँ पर ऐसे इसलिए गई थी क्योंकि उसके डैड बचपन से ही उसको टॉर्चर करते थे एक लड़की की तरह ही रहने के लिए। चौम उससे कहता है कि तुम लड़की हो और मुझे भला लड़के क्यों पसंद आएँगे। तो आगे नीरा चौम को इग्नोर करने के लिए वॉशरूम में चली जाती है। वापस आते समय उसकी मुलाकात होती है चैट से। तभी वहाँ पर चौम भी आ जाता है और वो नीरा को वहाँ से चलने के लिए कहता है।
तो फ्रेंड्स, चॉम पहले ही चैट से पूछ चुका था कि तुम्हारे और नीरा के बीच में क्या चल रहा है। तो चैट ने कहा था कि हमारे बीच में कुछ नहीं चल रहा है। तभी चॉम ने बताया था कि वो नीरा को लाइक करता है। आगे बिजनेस मीटिंग के दौरान चैट जब नीरा को चॉम के पास देखता है तो उसे नीरा की चिंता होती है। आगे वो नीरा को कॉल करता है, लेकिन नीरा उसका कॉल रिसीव नहीं करती है तो वो उसका कार रुकवाता है। वो यॉट से बात करता है और कहता है कि चॉम अच्छा इंसान नहीं है, उसे नीरा की फिक्र है। वो यॉट से कहता है कि नीरा को चॉम से सावधान रहना चाहिए। फिर यॉट नीरा को चैट से बात करने के लिए भेजती है। चैट उस दिन के लिए नीरा से सॉरी कहता है और उससे प्यार का इजहार करता है। वो उससे पूछता है कि अगर मैं सब कुछ ठीक कर दूं तो क्या तुम मेरे साथ रहोगी। नीरा ये सुनकर इमोशनल होती है। वो उसके गले मिलती है और कहती है कि हमारे बीच कुछ भी नहीं हो सकता है। वो रोते हुए वहां से जाने लगती है। चैट उसे पीछे से हक करता है, लेकिन नीरा वहां से चली जाती है। इधर रोंग अब नीरा का पीछा करवा रही थी अपने जासूस से, जो उसे एक एक पल की खबर लाकर दे रहा था। नीरा एक इवेंट को अटेंड करने जाती है। वहां पर मॉडल मनाओ आ जाती है, जो हर तरह से नीरा की स्पॉटलाइट चुराती है। लेकिन नीरा भी हार नहीं मानती है और वो बहुत ही चालाकी से सारा मामला हैंडल करती है। वो रिपोर्टर से बताती है कि उस दिन उसने मनाओ को इसलिए रिप्लेस किया था क्योंकि मनाओ खुद इवेंट में नहीं आ सकी थी। चैट को रोज देने वाली बात पे भी नीरा कहती है कि उसने जो भी किया था वो स्क्रिप्ट के हिसाब से किया था। रॉन्ग अपना पास्ट याद करती है कि जब वो चैट से डेट कर रही थी वो कितनी खुश थी। वो अपने भाई से भी सिफारिश की थी कि उसके बॉयफ्रेंड को वो अपनी कंपनी में शामिल कर ले। तो आगे नीरा को एक म्यूजिक वीडियो का ऑफर मिलता है जिसके ऑडिशन की उसे तैयारी करनी थी। नीरा जोर शोर से उस ऑडिशन की तैयारी करती है और अपने करियर पर पूरा ध्यान देती है। उधर रॉन्ग अपने हस्बैंड चैट को मनाने की कोशिश करती है। वो कहती है कि अब हम बच्चे नहीं रहे। वो उसे यकीन दिलाती है कि मैं अब पहले की तरह बिहेव नहीं करूंगी। चैट घर वापस आने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन वो कहता है उसे थोड़ा सा टाइम चाहिए। उसके बाद चैट नीरा का सोशल मीडिया देखने में बिजी हो जाता है। मतलब इस बंदे को नीरा से भी प्यार है और जब भी उसकी वाइफ इसे मनाने के लिए आती है वो मानकर घर भी पहुंच जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका नेक्स्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।